समस्कार दोस्तों, आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम इस बेबी स्वेटर में कॉलर बनाना सीखेंगे जब हम बटन पर्ती बनाते हैं तो हमेशा फंदा सीधी तरफ से उठाते हैं लेकिन अगर हमें कॉलर बनाना है तो हम फंदा उल्टे की तरब से उठाते हैं क्योंकि यह चीज़ क्लीन होना चाहिए क्योंकि यह चीज़ उपर आ जाता है तो हम फंदा उल्टे की तरब से उठाएंगे फंदा उठाने के लिए बटन पट्टी के फंदे यानि साथ फंदे इधर और साथ फंदे इधर छोड़ देंगे और बीच के सारे फंदे हम उठा लेंगे हमें यह सीद्धी यह फंदे दिखना है हमको प्रतिक फंदे में ऐसे स्लाइड डालना है और एक फंदा ऐसे बना लेना है मेरी एक यूटूबर फ्रेंड्स हैं इंजीनियर अंकिता गुपता उनके चैनल का नाम भी यही है इंजीनियर अंकिता गुपता वो अपने चैनल पे मैस से समंदित और इंवर्मेंटल साइन्स से समंदित क्वेस्चन्स हल करती हैं और वो बच्चों को UPTU,EEE, IIT और ITI को क्रैक करने में मदद करती हैं और अन्यवि जितने भी competition हैं उसमें मैस से problem जो होती है उस सभी को वो हल करती हैं तो यदि आपको आपको समंदित कोई ऐसा हो जो competition में बैठता हो और उसे इन से विश्यों में problem हो रही हो तो वो उनके चैनल पे जाके अपने questions को उनसे solve करा सकता है और उनकी help ले सकता है तो friends हम अब अपने topic पे आते हैं तो हम ऐसे एक-एक करके सारे फंदे उठा लेंगे और शुरुवात के भी 7 फंदे और last के भी 7 फंदे छोड़ देंगे हम अपने ये border वाले फंदे छोड़ देंगे और अब हम count करते हैं कि ये कितने हुए तो 64 फंदे ये उठे हुए हैं तो अब हम अपना design इस पर set करेंगे चुकि हमें 8 संख्या में फंदे चाहिए तो हम एक फंदा और यहां से उठा लेते हैं और ये अब हो गया 65 तो अब इन फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे पहला फंदा ऐसे पॉल वाइस डालेंगे उन दूसरी ओर करेंगे और सभी फंदे सीधा बुन लेंगे तो इस तरह हमें 10 लाइन कंप्लीट करना है देखिए फ्रेंट्स अब हम सीधी तरफ आ गया है सीधी तरफ मतलब यह हमारा कॉलर है तो कॉलर के सीधी तरफ रॉंग साइट से हम पंदे उठाते हैं और चुकि कॉलर ऐसे पलतेगा इसलिए हमारा यह पार्ट जो होता है वह फ्रेंट पार्ट हो जाता है तो अब हम मारा ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पांश ये धारियां बन गई है और अब हम यहाँ पे डिजाइन सेट करेंगे तो पहला फंदा हम ऐसे परल वाइस डालेंगे उन दूसरी ओर करेंगे और दो फंदा सीधा तो ये तीन फंदे हो गए, फिर तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, फिर पांश फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पांश तो इन तीन फंदों को छोड़ देंगे और ये तीन फंदा उल्टा, पांच फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा, पांच फंदा सीधा, पुरे कालर में बनेगा लास्ट के तीन फंदों को छोड़ देंगे, तो हम ऐसे ही सेट करेंगे, तीन फंदा उल्टा बनाएंगे, और पांश फंदा सिधा है ऐसे ही पूरे कॉलर में हम बुरंगे तो मैं आपको साथ करके दिखती भी तो तीन फंदा उल्टा, पांश फंदा सिधा, फिर लास्ट में 3 फंदा उल्टा, और लास्ट में 3 फंदा बचेंगे, जिसे हम सीधा बना लेंगे तो तीन फंदा सीधा अब ये बाराहवा लाइन है तो तीन फंदा हम उल्टा बनेंगे फिर तीन फंदा सीधा और ये पांश फंदा सीधा था तो ये पांश फंदा उल्टा हो जाएगा एक दो तीन चार पांश और तीन फंदा सीधा फिर पांश फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लेट करेंगे पांश फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्रेट करेंगे या फिर जो सीधा दिखाय दे रहा है उसे सीधा और जो उल्टा दिखाय दे रहा है उसे उल्टा और फिर हम अपना डिजाइन बनाएंगे यानि तीन फंदा सीधा फिर तीन फंदा उल्टा और इन पांच फंदों में हम अपना ये वाला डिजाइन बनाएंगे यानि दो फंदे को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे उन अपनी और करेंगे और जाले देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदों को हम लेंगे और बैक लूप से दोनों को एक सीधा फंदा बना देंगे तो ये पाश फंदे का डिजाइन हुआ फ लिए उन अपनी और करेंगे इस घटे हुए फंदे को बैलेंस करने के लिए उन अपनी और करेंगे अगले फंदे में जाली देते हुए सीधा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे इन दो फंदो को एक साथ लेंगे यहां पर एक फंदा हम गटाएंगे और उन अपनी और है यानि फंदा बढ़ भी गया यहां तुरंत ही बैलेंस हो गया तो इन्हें पाश फंदो को हम का हम दिजाइन बनाएंगे तीन फंदा उल्टा और पाश का डिजाइन तीन फंदा उल्टा और फिर पांच फंदे का डिजाइन का डिजाइन पांच फंदे यस कर फिर दो बसे पांच फंदेन पांच जो इजाइन का डिज नहीं है क्टछाम पांच जाइन वांच प्रेट जर टुब झाल लास्ट में तीन फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा पिर हम सीधी तरफ में हैं तो तीन फंदा सीधा पहला फंदा स्लिप कर लेंगे दो फंदा सीधा बुनेंगे, तीन फंदा उल्टा और ये डिजाइन वाले पांच फंदे इसे हम सीधा बुन लेंगे फिर तीन फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा बुनते हुए ऐसे ही तीन फंदा उल्टा, पांच फंदा सीधा बुनते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे हमारा एक डिजाइन कंप्लीट हो गया है अब हम यहाँ पे दूसरा डिजाइन बनाएंगे तो तीन फंदे तो ऐसे पर्ल वाइस डालेंगे उन दूसरी और करेंगे दो फंदा सीधा और तीन फंदा उल्टा फिर दो फंदे को एक साथ लेंगे दो का एक करेंगे उन अपनी और करेंगे अगला फंदा सीधा जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक कर देंगे फिर तीन फंदे उल्टे एक दो तेन फिर उन दूसरी और करेंगे इन पांच फंदों में हमें डिजाइन बनाना है तो दो फंदों को एक साथ लेंगे दो का एक करेंगे उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा उन अपनी ओर करेंगे इसको सीधा करेंगे अगले फंदे को भी लेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाले देते हुए दो काईद करेंगे तो इन ही पांच फंदों को हमें कामें डिजाइन बनाना है प्रतेक ये जो पांच-पांच फंदे हैं इन पर तेन फंदों को उल्टा बनेंगे और पांच फंदे का डिजाइन तो तो का एक किया सीधा बनते हुए उन अपनी और किया अगला फंदा जाली देते हुए सीधा उन अपनी और किया दो फंदो को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा बनाएंगे तो इसी तरह करते हुए हम पूरी ल पन्दाल उल्टा और तीन फंदाल सीधा रांखट साइडसे पेला पन्दा चिलिप करेंगे और फिर पांच पन्दाल सीधा एक दो तीन चार पांच फ्रिर पांच फंदाल उल्टा डिजाइन वाले cinq फिर तीन फंदा सीधा और पांश फंदा उल्टा इन्ही आठ फंदों को हमें पूरी लाइन में दूरा ना है और फिर लास्ट में छे फंदे बचेंगे तो उन्हें हम सीधा बना लेंगे देखिए हमारा दो डिजाइन ये कम्पलीट हो गया है तो जैसा कि हमने यहां पे 10 लाइन सीधा सीधा बना था ऐसे ही अब हम लास्ट में भी 10 लाइन बनेंगे तो 9 लाइन बुनने के बार, 9 लाइन सीधा सीधा बुनने के बार, 10 लाइन में हम सारे फंदे क्लोज कर लेंगे तो फिर मैं आपको 9 लाइन बुन के दिखाती हूँ देखिए फ्रंट्स, डिजाइन के बाद से ये हमारा 9th row कम्प्लीट हो गया है और ये हमारा कॉलर बन के त्यार है, अब ये 10th row है और wrong side तो पहला फंदा ऐसे pearl wire जालेंगे, उन दूसरी और करेंगे, अगला फंदा सीधा बुनेंगे और पिछला वाला फंदा आगे वाले पे चरहाते हूँ एक-एक फंदा सीधा बनते जाएंगे, पिछला फंदा ऐसे आगे वाले फंदे पे चरहाते जाएंगे या फिर इस फंदे को भी 22 लाई में चरहा लेंगे और दो-दो फंदो को एक साथ लेंगे और दो का एक ऐसे सीधा बनाते चले जाएंगे तो दोनों विधियों में से हम कोई विविधी अपना सकते हैं दो दो फंदो को एक सर लेंगे, दो का एक कर लेंगे न हमको बहुत टाइट बनाना है, न बहुत थीला उतारना है एक नार्मल वे में हम सारे फंदे उतार लेंगे देखिए हमारे फंदे उतरने शुरू हो गया है हम इन दोनों विधियों में से कोई विविधी अपना सकते हैं हम सारे फंदे ऐसे प्लोज कर देंगे इसको अंदर से निकालेंगे ऐसे टाइट करेंगे और अंदर के तरफ यसे फ्रूई से या क्रोशियर से किसी भी चीज से इसको अंदर अंदर तो हमारा ये कॉलर बनके तयार हो गया तो देखिए फ्रेंट्स ये सुन्दर सा कॉलर बनके तयार हो गया तो देखिए फ्रेंट्स ये हमारा डिजाइनर कॉलर तयार हो गया झाल झाल झाल